दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऐसी शख्सियत की जिसने न केवल राजस्थान के इतिहास पर अभूतपूर्व छाप छोड़ी है, बल्कि भारत के इतिहास में भी अपना नाम अमर कर दिया है। एक ऐसी शख्सियत जिसने बहादुरी, निस्वार्थ बलिदान और साहस के ऐसे मापदंड स्थापित किए कि आज की पीढ़ी भी निरंतर उनसे प्रेरणा ले रही है। हम बात करेंगे जोधपुर स्टेट के वफादार और मुगलों को नाकों तले चने चबा देने वाले वीर Durgadas Rathore की। जोधपुर स्टेट भारत के मध्यकालीन इतिहास में एक महत्वपूर्ण राजनीतिक इकाई रही है। इतिहासकारों की माने तो मुगल काल में जोधपुर स्टेट या तो मुगलों के साथ अच्छे संबंधों के साथ रहा है या फिर एक बड़े दुश्मन की तरह। बीच का रास्ता यहाँ के शासकों ने शायद ही कभी अपनाया हो। इसी के चलते मुगल शासकों ने हमेशा कोशिश की है कि जोधपुर के शासक सत्ता के प्रश्न पर उनके खेमे में खड़े हों, न कि दूसरे खेमे में ही। औरंगजेब के विरुद्ध राजा जसवंत सिंह ने दारा का साथ दिया था। फिर भी औरंगजेब ने बादशाह बनने के बाद राजा जसवंत सिंह को अपनी ओर मिलाने के लिए प्रयास किया और मिलाया भी। जैसी ही मुगल साम्राज्य कमजोर पड़ा, जोधपुर स्टेट भी कमजोर होने लगा। पिंडारी और मराठा की निरंतर लूटमार के चलते अंत में जोधपुर स्टेट ने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि स्वीकार करी और फिर अठारह के बाद ब्रिटिश के अंतर्गत अपनी सरकार चलाई। आजादी के पश्चात उन्नीस सौ उनचास में जोधपुर स्टेट को राजस्थान में मिला लिया गया। जोधपुर के शासक राठौड़ कुल से संबंध रखते थे। जोधपुर स्टेट की स्थापना करीब 1212 में हुई थी। उनके शासक रावचुंडा ने जोधपुर स्टेट का विस्तार करते हुए मंडोर को तेरह में शामिल किया। उनके पोते राव जोधा को जोधपुर के इतिहास में एक अलग स्थान हासिल है। उनके ही नाम पर इस स्टेट का नाम जोधपुर पड़ा था। उन्होंने न केवल मेहरानगढ़ की नींव रखी, बल्कि आज के जोधपुर शहर की स्थापना भी उनके द्वारा ही की गई थी। इसी कड़ी में 1515 में राव गंगा जोधपुर के शासक बने। उन्होंने राणा सांगा के साथ अद्वितीय बहादुरी दिखाते हुए खानवा की ऐतिहासिक जंग में मुगल सम्राट बाबर के दांत खट्टे कर दिए थे। राव गंगा के ही बड़े पुत्र मालदेव थे, जिनके शासन में जोधपुर उत्तरी भारत में एक मजबूत ताकत के रूप में उभरा था। फरिश्ता के अनुसार मालदेव भारत के सबसे ताकतवर राजा थे। उनकी शेरशाह सूरी से सुमेल की जंग मध्यकालीन भारत की सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण जंगों में से एक है। मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की सल्तनत खो देता। जी हां, शेरशाह सूरी जीतने के बाद यही कह पाए। राजा मालदेव के बाद जोधपुर के जो बड़े और महत्वपूर्ण शासक हुए, उनमें राजा जसवंत सिंह का नाम सबसे बड़ा है। उनके लंबे शासन में शांति और स्थायित्व के चलते जोधपुर स्टेट ने अच्छी प्रगति हासिल की।
शाहजहां के अंतिम सालों में मुगल साम्राज्य के उत्तराधिकारी चुने जाने की प्रक्रिया तेज हो गई। जहां शाहजहां दारा का समर्थन कर रहे थे, वहीं औरंगजेब ने मजबूती से अपनी दावेदारी रखी। सोलह में धर्मत के युद्ध में राजा जसवंत बहुत बहादुरी से लड़े, परंतु औरंगजेब ने उत्तराधिकार के इस युद्ध में बढ़त हासिल कर ही ली। धर्मत और सामूगढ़ की जंगों को जीत औरंगजेब ने सोलह में दिल्ली की गद्दी पर कब्जा जमा लिया। औरंगजेब ने जीतने के बाद राजा जसवंत से सुलह की और उन्हें अपनी ओर मिला लिया। कहा जाता है कि राजा जसवंत की जोधपुर स्टेट को सबसे बड़ी then Veer Durgadas Rathore थे, जिन्होंने आने वाले समय में न केवल जोधपुर बल्कि मध्यकालीन भारत की राजनीति में एक महत्वपूर्ण भाग अदा किया। वीर Durgadas Rathore का जन्म 13 अगस्त 1638 में जोधपुर स्टेट के सालवा नामक गांव में हुआ था। उनके पिता अस्करण कर्णोत जोधपुर के राज दरबार में एक महत्वपूर्ण पद पर थे। उन्हीं की तीसरी संतान Durgadas Rathore थे। अस्करण कर्णोत ने दुर्गादास पर अधिक ध्यान नहीं दिया था और वे गांव में ही रहते थे। परंतु एक घटना ने उनके जीवन को पूर्णतः बदल दिया। सत्रह साल की उम्र में वे अपने गांव में थे, तभी वहां एक चरवाहा जो राज्य के ऊंटों की देखभाल करता था, उससे उनकी बहस हो गई। बात इतनी बढ़ गई कि दुर्गादास ने चरवाहे का वध कर दिया। इसके चलते उन्हें राज दरबार में राजा के समक्ष लाया गया। उन्होंने बड़ी बहादुरी के साथ अपना अपराध स्वीकार किया, परंतु साथ ही यह भी कहा कि उस चरवाहे द्वारा जोधपुर के किले के विरुद्ध अपशब्द का इस्तेमाल किया गया था। इस वजह से उनको गुस्सा आया और उन्होंने चरवाहे का वध किया। राजा जसवंत दुर्गादास की हाजिर जवाबी और निर्भयता से अत्यंत प्रसन्न हुए। उनका मानना था कि यह बालक सदैव राज परिवार के प्रति वफादार रहेगा। दुर्गादास के जीवन पर नजर डाले तो हम देखेंगे कि अंत समय तक उन्होंने इस विश्वास को कायम रखा और राज परिवार के प्रति अपनी वफादारी को हर कीमत पर बनाए रखा। औरंगजेब से लड़ने जब राजा जसवंत धर्मत गए, तब दुर्गादास उनके साथ थे। उन्होंने वहां औरंगजेब पर पांच बार हमला करने का प्रयास भी किया, परंतु वे असफल रहे और अंततः घायल अवस्था में उन्हें जोधपुर वापस लौटना पड़ा। चाहे धर्मत हो या कंधार और काबुल, दुर्गादास राजा जसवंत के साथ कई अवसरों पर साथ थे। राजा जसवंत के दो बेटे थे जो कि अलग अलग जंगों में मारे जा चुके थे। ऐसे में उनकी बढ़ती उम्र के चलते राज्य के उत्तराधिकारी किसको बनाए जाने के प्रश्न उठने लगे थे। काबुल में उनकी जब तबीयत खराब हुई तो यह विकट प्रश्न फिर उठ खड़ा हुआ और कुछ ही दिन बाद राजा जसवंत की मृत्यु हो गई है। परंतु राजा के लिए एक संतोष की बात थी कि उस समय उनकी दो रानियां गर्भवती थीं। ऐसे में उम्मीद थी कि राजा को उत्तराधिकारी मिल जाए। अंत समय में वीर दुर्गादास राजा के समीप ही थे।
दुर्गादास ने राजा को वचन दिया कि यदि बेटा पैदा होता है तो उसको राजगद्दी दिलाने की जिम्मेदारी लेते हैं, चाहे इसके लिए उन्हें मुगल साम्राज्य से ही लोहा क्यों न लेना पड़े। राजा की मृत्यु के बाद दोनों ही रानियों ने एक एक बेटे को जन्म दिया। बड़े का नाम अजीत और छोटे का नाम दलथंभन रखा गया। जब इसकी खबर औरंगजेब को लगी तो उसके माथे पर चिंता की लकीरें आ गईं। उसे लगा था कि राजा जसवंत की मृत्यु के पश्चात वह आसानी से जोधपुर पर पकड़ बना लेगा। उसने मुगल अफसरों की नियुक्ति भी आरंभ कर दी थी। इसलिए दो बेटों के जन्म की खबर ने औरंगजेब के पूरे प्लान पर पानी फेर दिया। उसने तुरंत आदेश दिया कि दोनों रानियों को बच्चों के साथ दिल्ली लाया जाए। वीर दुर्गादास भी उनके साथ दिल्ली की ओर चल पड़े। औरंगजेब ने रानियों के साथ दोनों बच्चों को नूरगढ़ किले में सख्त पहरे में रखा। अब औरंगजेब ने छल कपट का सहारा लेकर जोधपुर के विभिन्न महत्वपूर्ण लोगों को अपनी ओर मिलाना आरंभ कर दिया। वीर दुर्गादास ये सब देख और समझ रहे थे और जानते थे कि औरंगजेब की निगाहें कहाँ हैं, इसलिए उन्होंने एक प्लान बनाया। दोनों राजकुमारों के स्थान पर दो अलग बच्चों को सुलाया गया और दोनों ही राजकुमारों को वहां से लेकर निकल पड़े। रानियों ने भी हिम्मत दिखाते हुए तलवार हाथ में ली और वहां से निकल पड़ी। परंतु लड़ाई में रानियों की मृत्यु हो जाने से वीर दुर्गादास को ही राजकुमारों को लेकर निकलना पड़ा। मुश्किल से दुर्गादास वहां से निकले। इन सब के बीच छोटा राजकुमार दलथंभन रास्ते में ही दम तोड़ गया, परंतु अजीत जीवित रहा। दुर्गादास ने सिरोही के कलिदनरी गांव में अजीत को एक ब्राह्मण परिवार को लालन पोषण के लिए दे दिया। अपने विश्वसनीय खींची मुकान दास को पास ही नजर रखने के लिए तैनात भी कर दिया। इस तरह जोधपुर के भावी राजा को सुरक्षित कर दुर्गादास ने राजा जसवंत को दिए अपने वचन के प्रति ईमानदारी दिखाई। साथ ही दुर्गादास भी अब खुल के औरंगजेब का विरोध कर सकते थे ताकि भविष्य में अजीत को राजगद्दी पर बैठाया जा सके। जब औरंगजेब को यह पता चला कि दुर्गादास दोनों राजकुमारों को नूरगढ़ किले से ले जा चुके हैं तो उसका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। जोधपुर अब औरंगजेब के निशाने पर आ गया। मरुभूमि को बुरी तरह से उजाड़ दिया गया और लोगों को मौत के घाट उतार दिया। बहुत से देवी देवताओं की मूर्तियों को लूट के दिल्ली ले जाया गया। दुर्गादास ने जब ये देखा तो वे और क्रोधित हो उठे। उन्होंने प्रण लिया कि दिल्ली से मुगल साम्राज्य को उखाड़ फेंकेंगे। वे गुरिल्ला लड़ाई के माध्यम से मुगलों पर हमले करने लगे, पर संसाधनों के अभाव में यह संभव नहीं था कि मुगल साम्राज्य को हिलाया जा सके। उसी समय औरंगजेब के दो बेटे राजकुमार मुअज्जम और राजकुमार मोहम्मद अकबर मरुभूमि में राजकाज की जिम्मेदारी निभा रहे थे।
दुर्गादास ने बड़ी चतुराई से राजकुमार मुअज्जम को औरंगजेब के विरुद्ध मोर्चा खोलने के लिए मनाने की कोशिश की, परंतु वह तैयार नहीं हुआ। इसके बाद दुर्गादास ने राजकुमार अकबर से संपर्क किया और उन्हें समझाया कि औरंगजेब की नीतियां मुगल साम्राज्य को नुकसान पहुंचा रही है, इसलिए जरूरी है कि तख्ता पलट हो और राजकुमार अकबर बादशाह बने। यहां तक कि दुर्गादास ने चालीस हजार राठौड़ और असीमित संसाधन का भी वायदा किया। राजकुमार अकबर दुर्गादास की बातों से इतना प्रभावित हुआ कि उसने औरंगजेब को ललकारने की ठान ली। दुर्गादास और अकबर ने मिलकर औरंगजेब पर आक्रमण किया, पर सफल नहीं हो सके। इसके बाद औरंगजेब को दुर्गादास की ओर ध्यान देना पड़ा। उनको सोने का लालच दिया गया, परंतु उन्होंने इनकार कर दिया। आजादी ही चाहिए, सोना नहीं। अब दुर्गादास ने औरंगजेब को हराने की नई योजना बनाई। इस बार वे डेक्कन की ओर चल पड़े। उनका टारगेट था कि औरंगजेब को डेक्कन की ओर से परेशान किया जाए ताकि उसका ध्यान जोधपुर से हटे। इसीलिए दुर्गादास अकबर को लेकर शिवाजी के बेटे संभाजी के पास पहुंचे। औरंगजेब ने इस कदम को काफी गंभीरता से लिया। उसे पता था कि डेक्कन से आने वाली किसी भी चुनौती को छोटा नहीं आंका जा सकता। वह खुद काफी लंबे समय तक डेक्कन में लड़ाई में भाग ले चुका था, इसलिए जोधपुर को छोड़ वह खुद डेक्कन की ओर चल पड़ा। दुर्गादास की डेक्कन में मौजूदगी ने औरंगजेब को और ज्यादा चिंतित कर दिया। दुर्गादास करीब छह साल तक डेक्कन में रहे और औरंगजेब के खिलाफ मराठा, पुर्तगालियों और अन्य का साथ देते रहे। औरंगजेब के संसाधन और ऊर्जा निरंतर डेक्कन में खर्च होती रही और अंततः डेक्कन ही मुगल साम्राज्य की बर्बादी का एक बड़ा कारण बना। दुर्गादास के डेक्कन जाने के बाद भी जोधपुर में मुगल साम्राज्य के विरुद्ध लड़ाई का बिगुल बजता रहा। चंपावत सोनग, चंपावत अजब और चंपावत उदय जैसे वीर योद्धाओं ने बढ़ चढ़कर मुगल साम्राज्य को निरंतर चुनौती दी। सोलह में पुंडलोत में चंपावत सोनग और डेगराना में चंपावत अजब ने मुगल सेनाओं के सामने दम दिखाया। इसके बाद चंपावत उदय ने औरंगजेब की सेना को पीछे धकेलने में सफलता अर्जित की। इसके साथ ही इस दौरान राजकुमार अजीत भी सामने आ गए, जिसने सबका हौसला और बढ़ा दिया। हालांकि दुर्गादास आठ साल के राजकुमार के सामने आ जाने से प्रसन्न नहीं हुए। उनका मानना था कि अभी राजकुमार छोटे थे और उन्हें जान का खतरा था। सोलह सौ सत्तासी में आखिर वे वापस जोधपुर आ गए। आने के बाद लगातार उन्होंने लड़ाई जारी रखी। दुर्गादास ने सोलह सौ सत्तासी में रोहतक और रेवाड़ी में मुगलों पर हमला बोला। वही सोलह सौ नवासी में जोधपुर में। सोलह सौ नब्बे में अजमेर के गवर्नर सप्पी खान को हराया। दो साल बाद मुगल कमांडर काजिम बेग को पीछे धकेला। सोलह सौ पिचानवे में कीरमल की लड़ाई लड़ी।
सोलह में औरंगजेब को राजकुमार अकबर के बेटे और बेटी को लौटा दिया। औरंगजेब उन दोनों की इस्लामिक शिक्षा दीक्षा से हैरान हो गया और दुर्गादास को सम्मानित करने के लिए दरबार में बुलाया। कुछ साल शांति बनी रही। 1703 में फिर से लड़ाई आरंभ हुई। दुर्गादास ने गुजरात के गवर्नर के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। अगले चार साल तक गुरिल्ला लड़ाई चलती रही और दुर्गादास मुगल गवर्नर से चौथ वसूली तक करने लगे। अंततः 1707 में जोधपुर पर कब्जा किया। अगले साल फिर से मुगल आक्रमण के चलते पीछे हटना पड़ा, पर उसी साल फिर से जोधपुर पर कब्जा जमा लिया। 1710 में मुगल बादशाह ने भी अजीत को जोधपुर का राजा मान लिया। दुर्गादास की लंबे समय तक की गई लड़ाई और मेहनत आखिर रंग लाई।